नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरी दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सिवा में एक बेहधी महत्वपून जानकारी को लेकर के जिहां रात को सोते वक्त भूना हुआ लहसुन खाने के फायदे जानकर दंग रह जाएंगे आप अगर आप जान गए तो खा कर ही आज हम आपको रात को सोते वक्त भूना हुआ लहसुन खाने के फायदे के बारे में बताएंगे हाल ही में एक रिसर्च की गई जिसमें यह बात सामने आई है कि अगर कोई व्यक्ती एक साथ पांच से छे भूना हुआ लहसुन खाता है तो सिर्फ एक दिन में उसे अपने शरीर में बदलाव नजर आने लगते हैं इस रिसर्च में बात सामने आई है कि लहसुन खाने के ठीक एक घंटे के बाद यह लहसुन पेट में पच्च जाता है और अपना पोश्टिक प्रभाव देना आरंब करता है इसके साथ साथ एंटियोक्सिडेंट तत्वों को हमारी शरीर अपने भीतर सोखने लगता है आये जानते हैं हम रात को भूना हुआ लहसुन खाकर सोने के फायदे कोलेस्टरोल और हरदय के लिए यह बढ़े हुए कोलेस्टरोल को कम करता है साथ ही हरदय के लिए फायदे मंद होता है विशेले पदार्थों को ये शरीर से बाहर निकालता है मुत्र या मल के मार्ग से हड्डियों को मजबूत करता है शरीर की हड्डियां मजबूत होती है इससे शरीर में खास प्रकार की एनर्जी आती है जिससे आपके अंदर का आलस्य खत्म हो जाता है भुने हुए लहसुन खाने से शरीर के अंदर उत्पन्न होने वाल आपका फैट बर्न हो जाता है भुने हुए लहसुन खाने के 6 घंटे के बाद हमारे रक्त में मौजूद संक्रमर को खत्म करने का काम करता है इसके अलावाए ब्लड प्रेशर के लिए ये समझ ये तो काल होता है क्योंकि ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है लहसुन आप कि श्वशन तंत्र के लिए काफी फायदे मंद है इसका सेवन करने से अस्थमा निमोनिया जुकाम ब्रोंकाइटिस पुरानी सर्दी फेफणों में जमाओ और कफ इत्यादी से निजात और बचाओ होता है अगर आपको भूख कम लगती हो तो लहसुन का सेवन करना आपके लिए फायदे मंद साबित हो सकती है यह आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करता है जिससे आपकी भूख भी बढ़ जाती है कभी कभी आपके पेट में इसीड बनने लगता है लेकिन इसका सिवन करने से या पेट में इसीड बनने से रोकता है जिससे आपको तनाउं से भी निजात मिल जाता है अगर आप भूना हुआ लहसुन खा करके सोते हैं दोस्तों रात को तो आपको ये सारे फायदे मिलेंगे जो हमने अभी आपको बताए अगर आप स्वस्तर रहना चाहते हैं तो रात को बस करना क्या है कि भूने हुए लहसुन का सिवन कीजिए और स अधी महत्वपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों